तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं SKMU Dumka का कॉमन कोर्स semestar 2 का तीसरा पेपर global citizenship education. ठीक है, global citizenship education, इसको हिंदी में क्या बोलेंगे? हिंदी में बोलेंगे वैश्विक नागरिक शिक्षा। ठीक है, अब जो है हमारी शिक्षा व्यवस्था यार इंग्लिश की ओर मोड़ ले रही है और झारखंड एक हिंदी भाषी प्रदेश है, तो डेफिनेटली हिंदी मीडियम के बच्चों को बहुत ज़्यादा दिक्कत होगा। ठीक है, शुरू में मैं भी हिंदी मीडियम का था, शुरू में क्या यार, शुरू से एकदम ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, MA तक मेरा हिंदी ही था। चलिए, सिद्धू कानू मुर्मू यूनिवर्सिटी दुमका, ठीक है, और यहाँ पे semestar 2 का जो इन्होंने syllabus अपलोड किया है बहुत ही गंदा तरीके से अपलोड किया है वेबसाइट पे, एकदम देख रहे हैं घटिया है यार, मतलब कुछ भी उठा के डाल देते हैं। ठीक, कोई बोलने वाला नहीं है ना, इसीलिए कोई बात नहीं, होगा, टाइम आ रहा है। ठीक है, हम लोग अब आवाज़ उठाएंगे धीरे धीरे। तो देखिए CC paper 6 में जो है आपका यहाँ पे क्या क्या पढ़ना है वो सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। देखिए, सब्जेक्ट का नाम है global citizenship education and sustainable development goal. ठीक है, पूरा इतना बड़ा है, वैश्विक नागरिकता विकास, वैश्विक नागरिक शिक्षा और क्या है, एजुकेशन एंड शिक्षा फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, यानी कि सतत विकास के लिए शिक्षा। तो इतना बड़ा आपको याद नहीं रखना है, बस आप लोग वैश्विक नागरिक शिक्षा याद रखिएगा, चाहे global citizenship education. Full marks 100 है। ठीक है, इसका पेपर जो होता है दोस्तों, अभी तक जितने भी यूनिवर्सिटीज़ में हुए हैं वो ऑब्जेक्टिव हुए हैं। जैसे कि बात कर लें BBMKU का एग्जाम हो चुका है धनबाद में, ठीक है, वहाँ पे यह पेपर आपका ऑब्जेक्टिव आया, 50 क्वेश्चन आए थे 100 मार्क्स में से। और बात कर लें विनोबा भावे यूनिवर्सिटी हजारीबाग, ठीक है, VBU Hazaribagh, तो यहाँ पर भी इसका एग्ज़ाम ऑब्जेक्टिव हुआ है 50, यहाँ पे आपके 40 क्वेश्चन थे या 50 क्वेश्चन थे यार, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, बट ऑब्जेक्टिव थे। ठीक है, मैं आपको सभी पेपर करवा दूंगा जो एग्ज़ाम हो चुके हैं। तो यहाँ पे आपको क्या क्या पढ़ना है चलिए जान लेते हैं। देखिए यूनिट 1 में आप क्या आएंगे, सभी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव रहेंगे, टाइमिंग 3 our रहेगा। The concept of global citizenship, यानी कि वैश्विक नागरिक शिक्षा का कॉन्सेप्ट मतलब अवधारणा। ठीक है, तो वैश्विक नागरिक शिक्षा की अवधारणा जानना है आपको। इसमें पढ़ना है पहला चीज़ कि मीनिंग ऑफ ग्लोबल सिटीजनशिप, यानी कि वैश्विक नागरिकता किसे कहते हैं। ठीक है, फिर है यहाँ पे attribute of global citizen. Next है आपका agencies responsible for promotion of global citizenship, यानी कि वे संस्था जो कि विश्व में नागरिक शिक्षा को बढ़ावा देते हैं। जैसे कि मैं कुछ के नाम बता देता हूँ, जैसे कि यूनेस्को हो गया, WTO हो गया, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन हो गया, ठीक है, IMF हो गया, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड हो गया। फिर हम लोग बात कर लेते हैं तो आपका आता है UNO, United Nation of Organisation, सबसे बड़ी संस्था है, ठीक है। फिर आता है यूरोपियन यूनियन आता है, बहुत सारे हैं, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, अगला हमारा क्वेश्चन है यहाँ पे कि role of civil societies in the promotion of global citizen, यानी कि जो सिविल सोसाइटीज़ हैं, ठीक है, सिविल समाज है, इन सभी का इस क्षेत्र में, ग्लोबल सिटीजन के क्षेत्र में क्या उद्देश्य है, क्या कर्तव्य है, ठीक है। Aims of global citizenship education, तो वैश्विक नागरिक शिक्षा का क्या उद्देश्य है, इसको जानना है। अब आता है यूनिट 2। देखिए इन्होंने इतना ख़राब लिखा कि क्या बताएं, आप लोग पढ़ पा रहे हैं? मैं पढ़ पा रहा हूँ क्योंकि मुझे हैबिट हो गया है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट लिखा है, ठीक है, यानी कि सतत विकास। इसमें आपको पढ़ना है कि मीनिंग एंड कॉन्सेप्ट, यानी कि सतत विकास किसे कहते हैं। मैं ये थोड़ा सा आपको बता दूं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट किसे कहते हैं, सतत विकास किसे कहते हैं, हिंदी में बोलते हैं सतत विकास, ठीक है। आपका पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषा में आएगा, टेंशन मत लीजिए एग्जाम में। तो दोस्तों सतत विकास ऐसा विकास जिससे हमारा भी विकास हो और हमारे आने वाली पीढ़ी को कोई क्षति ना पहुंचे, ठीक है, पर्यावरण पे कोई क्षति ना पहुंचे और हमारा विकास भी हो, ऐसे विकास को सतत विकास कहते हैं। उम्मीद करता हूं कि आप लोग समझ पा रहे होंगे। फेस दिखाता लेकिन क्या बताऊं, कुछ प्रॉब्लम है अभी, इसके कारण नहीं दिखा पा रहा हूँ, ठीक है। मुझ पे मतलब ऐसा नहीं बॉडी पे कुछ प्रॉब्लम है, बस कुछ सिचुएशन है, अभी नहीं दिखाऊंगा, ठीक है। उसके बाद कुछ दिन, एक सप्ताह के बाद मैं आप लोग के इंटरेक्ट होके अच्छे से वीडियो दे पाऊँगा। नेक्स्ट है नेचर, क्या है यार, नेचुरल रिसोर्स कंजर्वेशन। हाँ यही लिखा है, नेचुरल रिसोर्स कंजर्वेशन, यानी कि प्राकृतिक संसाधनों के आपको बचाव करने हैं, जैसे कि कोयला हो गया, हमारे झारखंड में तो खूब होता है, ठीक है, जितना भी हो गया, जल हो गया, जितने भी प्राकृतिक संसाधन हैं, इन सभी का उचित उपयोग, उचित प्रयोग, बचाव, ठीक है, इन सबको करना है। नेक्स्ट है आपका कल्चरल डाइवर्सिटी एंड टॉलरेंस, यानी कि जो हमारे समाज में कल्चरल यानी कि सांस्कृतिक डाइवर्सिटी मतलब विविधता, सांस्कृतिक विविधता है। हमारे झारखंड की बात करें तो यह जो है यहाँ पे या फिर भारत की ही बात कर लें तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा विविधता पाई जाती है, अनेक अनेक धर्मों के लोग पाए जाते हैं, ठीक है, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई और यहूदी, पारसी, बहुत सारे हैं, ठीक। नेक्स्ट, और इन सब के बावजूद भी हम सब में जो है आपस में घुल मिल जाते हैं, भले वो मीडिया जो है थोड़ा बदमाशी करता है, बता देता है कि झगड़ा होता है, कुछ नहीं होता यार। आप लोग के भी बहुत सारे मुस्लिम फ्रेंड्स होंगे, मुस्लिम के भी बहुत सारे हिंदू फ्रेंड्स होंगे, ठीक है। जैन तो अपने भी सब में घुल मिल जाते हैं, बुद्ध भी सब में घुल मिल जाते हैं, ठीक है। तो कुछ नहीं होता है, बस मीडिया की गद्दारी है यार। उन लोग आपस में ऐसा ऐसा बात करेंगे ना कि आपको लगेगा कि अरे बेटा इससे बड़ा तो और ख़तरा ही कोई नहीं है, लेकिन नहीं दोस्तों, हम लोग सभी धर्म आपस में बहुत अच्छे से रहते हैं, बस मीडिया <laughs> मतलब गाली देने का मन करता है मीडिया को इस बात में, ठीक है। चलिए, यहाँ पे है आपका कल्चरल डाइवर्सिटी एंड टॉलरेंस। फिर है आपको climate change and its इम्पैक्ट, जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है हमारा, यानी कि क्लाइमेट मतलब वातावरण, ठीक है, मौसम, ये सब जो बदलाव हो रहा है और इसके क्या प्रभाव पड़ रहा है हमारा जीवन शैली पे, ठीक है, इन सबको जानना है। जैसे कि गर्मी बढ़ रहा है, किसी भी मौसम में पानी आ जा रहा है, कभी ठंडा इतना ज़्यादा दे रहा है तो कभी बाढ़ इतना जा रहा है, मतलब इन सबको बताना है, ठीक है, कि वातावरण में जो असंतुलन पैदा हुई है, ठीक है, सही समय पे सही चीज़ नहीं हो रहा है, इसके प्रभाव हैं, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे पढ़ना है जेंडर इक्वलिटी एंड जस्टिसिटी, यानी कि जेंडर मतलब समझ गए, पुरुष स्त्री में भेदभाव, ठीक है, इन सबको कम करना शुरू से पढ़ते आ रहे हैं। फिर यहाँ पे आपका ये क्या है जी, टेबल वे टू लिविंग, हाँ ये मुझे दोस्तों पढ़ने में नहीं आ रहा है, ठीक है, बेट वे ऑफ ट्रेवलिंग, छोड़िए जो भी है, और ट्रैवल वे टू ट्रेवलिंग होगा, ठीक है, कि विश्व में अलग अलग जगह पे घूमना, इन सब पे। लिविंग है या ट्रेवलिंग है ये अच्छा से नहीं दिख रहा है अपना नंबर पॉइंट, ठीक है, नहीं तो मैं समझा देता। आगे देख लेते हैं यूनिट 3। तो यूनिट 3 में आपको पढ़ना है ह्यूमन राइट्स के बारे में, यानी कि मानवाधिकार के बारे में, ठीक है। इसमें पहला है कि मीनिंग, स्कोप एंड सिग्निफिकेंस, ठीक, meaning, scope and significance in international perspective, ठीक है। फिर है आपको यहाँ पे, यार दवा खा खा के ना मेरा गैस बन रहा है, हाथ में कुछ स्किन एलर्जी हो गया था, ठीक है, तो उसके कारण मेडिसिन लिया। दोस्तों आप लोग जब भी मेडिसिन लें तो साथ में गैस का मेडिसिन भी लें, या फिर आप लोग चूर्ण बना लें, हींग सॉरी अजवाइन और काला नमक और क्या बोलते हैं उसको, जीरा पीस के, एकदम गैस समाप्त कर देता है। मेरा बहुत ज़्यादा गैस था, कब्ज बन जा रहा था। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं, यह हो गया आपका ह्यूमन राइट्स, मानवाधिकार क्या है, ठीक है। मानव के समस्त अधिकार उसको जो है एक कानूनी सहायता दी गई है, इसी को मानवाधिकार कहते हैं। इसमें सभी आ जाएंगे, बच्चे से लेकर बूढ़े तक, और मतलब हर वर्ग के आदमी इसमें आ जाएंगे, बच्चे बूढ़े जवान सभी आएंगे, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे मीनिंग इसको जानना है कि मानवाधिकार किसे कहते हैं, स्कोप जानना है कि इसका क्षेत्र क्या क्या है, विशेषता जाननी है यानी कि सिग्निफिकेंस, ठीक है, इन इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव। तो दोस्तों इंटरनेशनल के क्षेत्र में अगर हम लोग बात करें तो एक होता है इंटरनेशनल अमनेस्टी इंटरनेशनल, ठीक है, एमनेस्टी मुझे याद नहीं आ रहा है क्या इसको बोलते हैं यार, यूनिसेफ बोलते हैं, ठीक है, यूनिसेफ, यूनिसेफ मुझे इसका मालूम नहीं मैं सही लिख रहा हूँ या नहीं। यूनिसेफ नाम की एक संस्था है, जो भी है स्पेलिंग, वह जो है इस क्षेत्र में ह्यूमन राइट्स के क्षेत्र में बहुत लार्ज काम कर रही है इंटरनेशनल लेवल पे, ठीक है।
नेक्स्ट है आपका यहाँ पे historical evolution of human rights, ठीक है, मानवाधिकार के जितने भी इवोल्यूशंस हैं हिस्टोरिकल, उन सबको जानना है, इतिहास में क्या क्या हुआ था इन सब के साथ, ठीक है। तो पहले तो चार गो वर्ण में बटा हुआ था मानव समाज, आप लोगों ने नाम सुना होगा, कौन कौन था? क्षत्रिय, एक था वैश्य, एक था शूद्र और एक था क्या था जी, ब्राह्मण ना, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो आप सभी के बारे में मालूम ही होगा कि इसमें सबसे ज़्यादा जो ब्राह्मण और क्षत्रिय अपने आप को बहुत श्रेष्ठ कहते थे, वैश्य जो है अपने आप को बिजनेस बीच का आदमी मानते थे और शूद्र को सबसे नीचा दर्जा दिया गया था, जो कि आज के ज़माने में पूरी तरह से एकदम ख़त्म हो चुका है, ठीक है। और नहीं ख़त्म हुआ है, 5% है अभी भी विलेज एरिया में मिल जाएगा आप लोग को, ठीक है। लेकिन वहाँ पर भी विलेज में भी हम लोगों को मालूम पड़ गया है कि नहीं यार अब ऐसा नहीं हो रहा है, धीरे धीरे सब बदल रहा है, ठीक है। इन सबको बताना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे यूनिवर्सल क्या है जी, डिस्क्रिमिनेशन है या जो भी है, ह्यूमन राइट्स। तो दोस्तों पूरे डिस्क्रिमिनेशन जो भेदभाव होता है इसके बारे में बताना है। फिर है आपका major challenge before human rights, ठीक है। तो मानव अधिकार को लाने में कौन कौन से बड़े और मुख्य विवाद हैं अभी भी, ठीक है, या समस्याएं हैं उत्पन्न होती हैं, इन सबको दूर करने में, तो उसके बारे में बताना है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, तो अगला है और सबसे बड़ी क्या है मानो रूढ़िवादी धारणा। जो बूढ़े लोग हैं ना वो नहीं लोग ये सब बोलता नहीं वो ई कास्ट का है, उसका छुआ हुआ कैसे खाएंगे हम, अरे बेटा <laughs> एक झाप देंगे, मतलब कभी कभी लगता है ऐसा। ग्लोबल पीस। अगला है यहाँ पे कि mechanism for the peaceful settlement of disputes, ठीक है। और यहाँ पे विश्व शांति के बारे में जानना है कि मीनिंगफुल क्या है विश्व शांति, ठीक है। नेक्स्ट है आपको इंटरनेशनल एजेंसीज के बारे में जानना है, responsible for the peaceful building. तो विश्व में शांति स्थापित करने के लिए सबसे बड़ी जो संस्था है वही है आपका UNO, ठीक है। UNO के संस्था है सुरक्षा परिषद, जो विश्व शांति स्थापित करती है। इसका इंटरनेशनल न्यायालय भी है, अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट। तो जब एक देश का दूसरे देश से झगड़ा होता है तो उसके लिए भी फिर इंटरनेशनल कोर्ट्स अपना सज़ा सुनवाती है वगैरह वगैरह, ठीक है। फिर आपको गांधी जी के बारे में जानना है, non violence and world peace. Gandhi ji दोस्तों बहुत बोलते थे कि क्या बोलते थे, अहिंसा परमो धर्म। और आज 2 अक्टूबर भी है, गांधी जी को क्या बताएं, सब को याद कर लीजिए यार, ठीक है। और थोड़ा सा गांधीवादी बनिए, ठीक है। कभी कभी देखिए सिचुएशन को भांपिए, समझिए, कहिए जब तक ज़रूरत ना हो तब तक से वायलेंस मत कीजिए, ठीक है। जब तक ज़रूरत ना हो तब तक आदमी पे हाथ वुथ मत उठाइए, बात से ही काम चला लीजिए, ठीक है।
थोड़ा सा झुक के ही रहिएगा, हाँ, लेकिन जब हद पार कर जाए तब तो <laughs> श्री कृष्ण बनना ही पड़ेगा, ठीक है, अर्जुन जो भी है। तो पहले नॉन वायलेंस को देना है वरीयता, ठीक है। बात कीजिए, 90% संभावना है कि काम बन जाता है बात करने से, ठीक है। इनको हमें अपने लाइफ के तौर पे मैं बता रहा हूँ, पढ़ना होगा इसको। असहयोग, नॉन वायलेंस, ठीक है, असहयोग आंदोलन नहीं है, नॉन वायलेंस है। नेक्स्ट है आपको यहाँ पे इंडियन एफर्ट्स टुवर्ड प्रमोशन, यार इतना गंदा लिखा है इन्होंने, प्रमोशन ऑफ वर्ल्ड पीस, ठीक है। तो इंडिया के इफेक्ट्स क्या क्या हैं, इफेक्ट्स हैं या एफर्ट है यार जो भी है, ठीक है। तो इंडिया के फेवर में है कि वर्ल्ड में इसका शांति लेवल के साथ किस तरह का संबंध है, प्रमोशन कर रहा है, ठीक है। तो ये है आपको पूरा का पूरा पढ़ना हुआ। अब इसका तैयारी कैसे कीजिएगा, आप लोग या तो बुक ले सकते हैं, यहाँ पे देखिए सजेस्टेड बुक्स दिए गए हैं आपको, ठीक है, या फिर मेरे द्वारा जो previous year question paper upload किए हैं आप उसको देख लीजिए। डेफिनेटली आपका एग्जाम ईजीली, मतलब मैंने अभी लगभग यहाँ पे इसके लगभग 300 प्लस क्वेश्चन करवा दिए हैं ऑब्जेक्टिव के। आप इतना कर लीजिएगा ना तो मैं मान लूँगा कि आप लोग का 300 में से डेफिनेटली 100 क्वेश्चन आराम से आप लोग पास हो जाइएगा। 40 क्वेश्चन तो ज़रूर मिल, 40 नंबर लाना है, प्रत्येक क्वेश्चन 50 मार्क्स का रहेगा, प्रत्येक क्वेश्चन 2 मार्क्स का। इसमें से आपको पास करने के लिए यानी कि कितना मार्क्स लाना होगा, नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा, ठीक है। अगर आप यहाँ पे 20 क्वेश्चन सही कर लेते हैं तो आप एग्जाम में पास हो जाएंगे, ठीक है। तो इजीली आप लोग 20 क्वेश्चन फंसा सकते हैं उतने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देख के। बाकी मैं कहूँगा कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर साथ में आप लोग जो है अपना syllabus भी कवर कर लीजिएगा, गेस पेपर वगैरह जो भी है पढ़ लीजिएगा। बाकी मैं गेस पेपर का भी वीडियो बना दिया हूँ दोस्तों, आप लोग भरपूर फ़ायदा उठाइए, ठीक है। और मेरे भरोसे मत रहिएगा, मैं शुरू से बोल रहा हूँ यार, मैं जब टाइम मिलता है मुझे अपने पढ़ाई के बाद, ठीक है, तब मैं आप लोग के लिए वीडियो लाता हूँ। बाकी आप लोग अगर झारखंड से हैं और वैकेंसी का अपडेट चाहते हैं तो हमारा एक चैनल है यूट्यूब पे, सागर साव के नाम से, मेरे सेल्फ नाम से, खुद के नाम से, ठीक है। वहाँ पे आपको झारखंड के रिलेटेड जितने भी वैकेंसीज आती हैं गवर्नमेंट या प्राइवेट जॉब की, मैं आपको डाल देता हूँ। तो वहाँ से अगर आप जाएँ तो ले सकते हैं, देख सकते हैं फ्री में। और इसका PDF का लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही आप लोग धीरे धीरे मैं syllabus पूरा का पूरा डाल दूंगा, ठीक है। बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में। अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा यार, पानी आने लगा जोर से। Thank you, bye bye bye.